हेलो गाइस, आज के वीडियो में हम photoshop में Edit Menu के अंदर एक ऑप्शन देखेंगे जिसका नाम है SKY replacement. ये SKY replacement वर्क कैसे करता है आज हम इस वीडियो में आपको फुल एग्जांपल के साथ एक्सप्लेन करके दिखाएंगे और इसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक इमेज है मेरे पास। अब मैं इसका रिप्लेस पहले स्काई करके दिखाता हूँ। उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो पुराने photoshop थे, जो पुराने 2018 से पहले वाले, उसमें इन सबको करना काफ़ी मुश्किल होता था। उसमें क्या करना होता था, हमको सिलेक्ट करना पड़ता था एरिया, हमने मास्क सिलेक्शन करके, ठीक है, फिर इस तरह से सिलेक्शन करके हमें एरिया सिलेक्ट करना पड़ता था और फिर मास्क करके हमें स्काई जो है रिप्लेस करना पड़ता था। ठीक है, पर जो हम नए तरह के photoshop यूज कर रहे हैं उसमें ये सब काम करना काफ़ी आसान हो गया है। ठीक है, बस चुटकी बजाते ही काम हो जाता है। ठीक है, एक क्लिक में ही काम हो जाता है, ऑटोमेटिक हो जाता है। बस आपको करना क्या पड़ता है, एक क्लिक। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एडिट में जाते हो, SKY replacement पे क्लिक करते हो, तो यहाँ पे थोड़ा सा वक्त लगेगा जो आपका स्काई होगा, ठीक है, और वो रिप्लेस हो जाएगा, वो यानी कि हट जाएगा, और जो यहाँ पे आपका स्काई सिलेक्ट होगा वो वही स्काई आपका जो इमेज है उसके ऊपर लग जाएगा इस तरह से। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पे आपको बहुत सारे स्काई मिल जाते हैं जिसको आप चेंज भी कर सकते हो। ठीक है, इस तरह से चेंज वगैरह भी कर सकते हो। फिर यहाँ पे आप इसको न्यू लेयर पे अप्लाई करना चाहते हो या फिर डुप्लीकेट लेयर बना के इसको अप्लाई करना चाहते हो, यहाँ पे ओके करते हो तो आप इसके अंदर अपने पैनल के अंदर आते हो तो देखते हो यहाँ पे SKY replacement ग्रुप ऐड हुआ है। यहाँ पे देखिए मास्क करके जो है यहाँ पे स्काई था उसको रिमूव किया है ऑटोमेटिक, आप यहाँ से देख सकते हो। ठीक है, आप यहाँ से देख सकते हो, यहाँ पे कंट्रोल प्रेस करके क्लिक करोगे तो देखिए सिलेक्ट बने, सिलेक्शन बना है। ठीक है, इस तरह से ये जो है मास्क करके यहाँ पे स्काई को रिप्लेस कर दिया। ठीक है, पहले ये काम हमें एरिया सेलेक्ट करके खुद ही करना पड़ता था। अब देखिए यहाँ पे कितना डिफिकल्ट है, इसको कितना टाइम लग जाता है हमें सेलेक्ट करने में और बहुत मुश्किल भी है। ठीक है, पर आज के जो photoshop है इनमें ये काम बहुत आसान हो गया है। इस SKY replacement, कलर करेक्शन के और भी बहुत काम है जो बहुत तरीके से आसान हो गए हैं। बस हमें क्या करना पड़ता है, एक क्लिक। ठीक है, तो यहाँ पे इसमें भी आपको रिमूव करके दिखा देता हूँ स्काई। यहाँ पे स्काई में जाओगे, फिर यहाँ पे कोई भी यहाँ पे स्काई सिलेक्ट करोगे, यहाँ पे पहले तो जो आपका सिलेक्ट होगा स्काई वही सिलेक्ट यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे स्काई वगैरह आप देख सकते हो यहाँ पे चेंज हो जा रहे हैं। ठीक है, बहुत ही आसान है करने। ठीक है, अब इसमें हम देखते हैं है क्या क्या चीज़, ठीक है। तो यहाँ पे इमेज हो गई, लेयर पैनल के अंदर भी आपने ध्यान देना है, ठीक है। <clears throat> कैसे कैसे वर्क हो रहा है, क्या क्या लेयर बन रही है, आपने लेयर पैनल के अंदर देखना है, ठीक है। यहाँ पे इसलिए लेयर पैनल आपके सामने रख रहा हूँ, इमेज सामने है। और हम एडिट में जाके यहाँ पे SKY replacement पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे पहले स्काई रिप्लेस होगा ये वाला, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे SKY replacement और डायलॉग बॉक्स है, लेयर है और इमेज है। यहाँ पे जो वर्क होगा आपके सामने होगा, ठीक है। सबसे पहले तो यहाँ पे आप जाते हो तो स्काई के अंदर ना आपको तीन तरह के जो है ग्रुप मिल जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो आप, आपको इसके अंदर तरह तरह के स्काई मिल जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, तरह तरह के स्काई मिल जाते हैं अलग अलग तरीके के, ठीक है। आप इसको मतलब एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, इंपोर्ट भी कर सकते हो। यहाँ पे आप सेटिंग वाला ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ पे गेट मोर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे इंपोर्ट इमेज, ठीक है, यहाँ पे इंपोर्ट भी कर सकते हो। अगर चाहो तो इसके अंदर भी इंपोर्ट कर दो, या फिर आपने न्यू फोल्डर बना के यहाँ पे इंपोर्ट करना है तो यहाँ पे क्लिक करो फोल्डर वाले पे, अपने ग्रुप का नाम दे दो न्यू, ठीक है, मैं न्यू लिख देता हूँ, न्यू स्काई, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे लिख दिया, फिर ओके कर दिया, ठीक है। अब इस ग्रुप को यहाँ पे सेलेक्ट किया, एडिट में गया और गेट मोर पे क्लिक किया, यहाँ पे इंपोर्ट इमेज, ठीक है। और भी स्काई के जो इमेज वगैरह हैं उनको इंपोर्ट करना है। जैसे मान लो यहाँ पे क्लिक किया मैं, मेरा फाइल फोल्डर जो भी है यहाँ पे ओपन हो गया। अब मैं देखूंगा कहाँ पे मेरे स्काई वगैरह इमेज ये थी, थोड़ी देखता हूँ कहाँ पे है। यहाँ पे देखते हो कुछ इमेज है मेरे स्काई की, इनको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से, यहाँ से सेलेक्ट किया, उसका सिंबल ओपन पे क्लिक किया। अब यहाँ पे ये मेरा जो है इस ग्रुप में ऐड होगा, इसका प्रीसेट बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे प्रीसेट क्रिएट हो रहा है। यहाँ पे इमेज आप देख सकते हो, यहाँ पे जितने भी इमेजें थी मेरे स्काई की इसके अंदर आ चुकी है, इसका भी प्रीसेट क्रिएट हो चुका है, ठीक है। अगर आपने कोई ब्राउजर से कोई भी प्रीसेट आपने इंस्टॉल की है, मतलब डाउनलोड किया है, उसको आप यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हो। यहाँ पे इंपोर्ट प्रीसेट है, यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड फ्री स्काई, ठीक है, डाउनलोड फ्री स्काई ये यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप एडोब के जो है वेबसाइट के ऊपर चले जाओगे और वहाँ से स्काई भी वगैरह भी डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे रीनेम ग्रुप हो गया, डिलीट ग्रुप हो गया, सो रिसेंट, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे है स्काई एक्सपोर्ट, सिलेक्टेड स्काई, ठीक है, स्काई को जो स्काई है उसको एक्सपोर्ट वगैरह भी कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे कोई भी सिलेक्ट करो, जैसे मान लो मैं ही किया, ये देखिए स्काई चेंज हो गया, ठीक है। यहाँ पे ये वाला स्काई किया, ये देखिए ये भी स्काई चेंज हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे कोई भी स्काई सिलेक्ट करो, ठीक है। आपको मान लो यहाँ पे कोई भी स्काई सिलेक्ट किया, यहाँ पे मैं ये वाला कर लेता हूँ, ठीक है।
यहाँ पे ये वाला स्काई सिलेक्ट किया मैंने, ठीक है। फिर यहाँ पे देखोगे तो इसके प्रॉपर्टी पैनल मिल जाते हैं, इसको एडजस्ट करने के लिए कुछ पैनल मिल जाते हैं, ठीक है। इसको कैसे वर्क करोगे, यहाँ पे शिफ्ट है, यहाँ पे इसको मतलब जैसे जैसे बढ़ाते हो तो नीचे की तरफ देखो, ये शिफ्ट आपने कहाँ करना है इसको, ठीक है, वो आपको दिखाता है कि मतलब किस तरह कहाँ पे आप इसको शिफ्ट करना चाहते हो। ये देखिए, ये देखिए, ठीक है, ये देखिए, आप इसको अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको फेड मिल जाता है। यहाँ पे फेड क्या होता है, ठीक है, पहले मैं फेड जीरो पे रखता हूँ तो यहाँ पे देखिए कोई भी फेड नहीं है। यहाँ पे हमें पता लग रहा है कि मतलब कि हमने स्काई अलग से लगाया है। जब आप फेड बढ़ा देते हो तो मतलब ये मालूम नहीं चल पाता जल्दी कि आपने स्काई जो है अलग से लगाया है, ठीक है। फेड को बढ़ा देते हैं, फिर ब्राइटनेस यहाँ से बढ़ा सकते हो, ठीक है, यहाँ से ब्राइटनेस कम या ज़्यादा कर सकते हो अपने स्काई जो भी है उसका, ठीक है। उसका टेम्परेचर यहाँ से कैसे रखना है आपने यहाँ से कर सकते हो, ठीक है, यहाँ से देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे फोरग्राउंड एडजस्टमेंट, ठीक है, ये क्या है, ये जो कलर है आपका, जो स्काई तो चेंज हो गया आपका, पर पर जो लाइटिंग है जो आपकी इमेज के ऊपर वो तो सेम ही है, जो पहले वाला स्काई था वो उसी स्काई की जो लाइटिंग है अभी भी वही जो है लाइटिंग यहाँ पे पड़ी हुई है। तो उसको चेंज करने के लिए इस चीज़ का यूज होता है, ठीक है। लाइटिंग मोड मल्टीपल या फिर स्क्रीन कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो, देख सकते हो पहले कौन सा सही है, ठीक है। फिर यहाँ पे लाइटिंग इसकी बढ़ा सकते हो। यहाँ पे क्या करते हो, यहाँ पे कलर जब जीरो करते हो, ये मतलब पहले वाला जो स्काई था उसका कलर मैच है, ठीक है। यहाँ पे कलर मैच नहीं हो रहा है स्काई से। जब इसको कलर एडजस्टमेंट को बढ़ाते हो तो आप देखोगे यहाँ पे पूरा जो मैच हो गया, जो स्काई के साथ जो है इसका कलर मैच हो गया, ठीक है। इस तरह से अब लाइटिंग कितनी चाहते हो यहाँ पे कम या ज़्यादा कर सकते हो, एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट वगैरह कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे न्यू लेयर पे आप इसको मतलब ये आप जब ओके करोगे, ये जो प्रीसेट है आपका न्यू लेयर पे अप्लाई होगा या फिर डुप्लीकेट लेयर बनेगी इसी इमेज की, तो यहाँ से आप जो मर्जी सिलेक्ट कर सकते हो। सिंपल इसके बाद ओके करोगे तो आपका जो है यहाँ पे जितनी भी लाइटिंग एडजस्टमेंट की, कितने भी काम किए आपने अपने स्काई को मेंटेन करने के लिए, तो यहाँ पे सारे के एक लेयर डुप्लीकेट बन के आ गए, ठीक है, एक ग्रुप बन के आ जाता है। पहले देखिए, ये देखिए SKY replacement ग्रुप, ठीक है, बन के आ गया इस, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है स्काई को बहुत ही आसान तरीके से photoshop के अंदर किसी भी इमेज में से जैसी मर्जी आपकी इमेज हो आराम से रिप्लेस कर सकते हो और दूसरा स्काई यहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करके बताना और वीडियो को लाइक करना और साथ में चैनल को भी subscribe कर ही लेना और बेल आइकन को बजा ही देना, ठीक है, ताकि और भी मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। उम्मीद करता हूँ कि बहुत कुछ सीखने को मिला होगा मेरी इस वीडियो से photoshop के बारे में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.